हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम वर्गमूल निकालना सीखने वाले हैं। तो देखिए, हमने क्वेश्चन लिया है, दो क्वेश्चन लिया है। पहले में हम 144 का वर्गमूल निकालेंगे और दूसरे में हम 1225 का वर्गमूल निकालेंगे। तो हम इसे गुणनखंड विधि से निकालने वाले हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे हम पहले 144 का निकालेंगे तो 144 लिखेंगे यहाँ पर 144 पर ऐसी लाइन खींच देंगे, एक ऐसी लाइन खींच देंगे। 144 का वर्गमूल निकालना है तो सबसे पहले छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या दो से भाग देंगे 144 में, तो इस एक में तो नहीं जाएगा, फिर चौदह में जाएगा कितनी बार, सात बार, तो यहाँ पर सात लिखेंगे। चार में जाएगा दो बार, ठीक, फिर आगे और दो से जाएगा तो यहाँ पर दो लिखेंगे, और सात में जाएगा तीन बार, बचेगा एक, तो एक इस दो में जोड़ के बारह हो जाएगा, तो फिर दो से बारह में छह बार जाएगा तो यहाँ पर छह लिखेंगे। फिर छत्तीस हो गया है, छत्तीस में और फिर दो से जाएगा तो कितनी बार जाएगा, छत्तीस का आधा कर दो, अट्ठारह बार, ठीक। अट्ठारह में और दो से जाएगा, ठीक, अट्ठारह में कितनी बार दो से जाएगा, नौ बार, अट्ठारह का आधा कितना होता है, नौ, ठीक। अब दो से नहीं जाएगा भाग, अब दो से भाग नहीं जाएगा तो कितने से जाएगा, तीन से देंगे, तीन से चले जाएगा नौ में, कितनी बार, तीन बार, तीन तीन नौ, ठीक। अब फिर तीन से जाएगा तीन में एक बार, तो यहाँ पर एक लिखेंगे, ठीक। जब तक एक नहीं आई तब तक भाग देते जाना है। अब देखिए हमारे पास एक आ गया है और ये गुणनखंड भी आ गया है। अब क्या करना है दोस्तों, अब इन जो ये गुणनखंड आए इन्हें करनी के अंदर लिखना है, मतलब रूट के अंदर लिखना है, ठीक। तो रूट के अंदर लिखेंगे हम, यहाँ पर एक रूट बनाएंगे, उनके अंदर लिख देंगे इसे कितना है, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा फिर तीन है, तीन गुणा तीन, ठीक, इस प्रकार लिखेंगे इसे। अब देखिए रूट के अंदर जो संख्या जोड़ी में हो, मतलब दो बार हो, दो दो बार हो, तो उसमें से एक एक संख्या बाहर आ जाती है। कैसे, देखिए ये दो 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 दो, मतलब ये दो की दो जोड़ी बन गई है, तो इसमें से एक दो हम बाहर लिख देंगे यहाँ पर, ठीक। फिर ये दो भी दो जोड़ी में, तो इसमें से भी एक दो बाहर लिख देंगे। ये तीन भी जोड़ी में, तो इसमें से एक तीन बाहर लिख देंगे। ये रूट रूट का रूल होता है दोस्तों।
कि जो भी संख्या जोड़ी में होती है उसमें से एक संख्या बाहर लिख देते हैं। अब इनका गुणा कर देंगे, दो दूनी चार और चार तिया बारह, ठीक, बारह। तो एक सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या आया है? बारह। तो यही एक सौ चौवालीस का वर्गमूल है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालना है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे उसी प्रकार बारह सौ पच्चीस और ऐसी लाइन खींचेंगे। अब देखिए बारह सौ पच्चीस में दो से भाग नहीं जाएगा क्योंकि लास्ट में दशमलव में जाएगा, इसलिए हम तीन से भी नहीं जाएगा, तीन चौक बारह में जाएगा लेकिन पच्चीस में नहीं जाएगा, ठीक। तो डायरेक्ट पाँच से देंगे, पाँच से जाएगा भाग। तो यहाँ पर पाँच से भाग देंगे तो बारह में जाएगा दो बार, बचा दो, फिर बाईस हो गया तो बाईस में जाएगा चार बार, पचों का बीस, फिर बचा दो, फिर दो और पाँच पच्चीस हो गया तो कितनी बार जाएगा? पाँच बार, ठीक, पाँच बार जाएगा। फिर और लास्ट में पाँच आ गया तो फिर और पाँच से देंगे, पाँच से देंगे चौबीस में, चौबीस में चार बार जाएगा, बचेगा चार, इस चार और ये पाँच पैंतालीस हो गया तो नौ बार जाएगा, ठीक। अब इसमें पाँच से भाग नहीं जाएगा तो अब हम इसमें सात से भाग देंगे, ठीक। तो सात से भाग देंगे तो सात से सात में उनपचास में कितनी बार जाएगा? सातों सात उनपचास, तो यहाँ पर सात लिखेंगे, फिर सात से देंगे कितनी बार? सात एकम सात। अब देखिए दोस्तों एक आ गया है। तो अब क्या करेंगे, ये जो गुणनखंड है इसे इनके को रूट के अंदर लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे, रूट बनाएंगे पहले और इन्हें लिख देंगे पाँच गुणा पाँच गुणा सात गुणा सात। करने के अंदर हमने लिख दिया ये गुणनखंड को। अब क्या करना है, ये जो जोड़ी में है उसे एक बाहर लिख देना है, जो भी जोड़ी में है उसमें से एक बाहर लिख देना है। पाँच दो बार है जोड़ी में तो एक पाँच बाहर आ जाएगा, गुणा सात भी जोड़ी में है तो एक सात बाहर, गुणा करके लिख देंगे सतह पाँच में सात का गुणा करेंगे पैंतीस, और यही हमारा आंसर है। बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल पैंतीस है। तो I hope दोस्तों आपको वर्गमूल निकालना समझ में आया होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.